हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel target 95 plus में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सामाजिक विज्ञान का एक टॉपिक है, ऊर्जा के पारंपरिक परंपरागत तथा गैर परंपरागत स्रोतों में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है? जो कक्षा दसवीं के बोर्ड एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण है और यह बार बार पूछा भी गया है और इसके आने की अत्यधिक संभावना भी है, ठीक है? तो आइए इस वीडियो में इस प्रश्न को हम देखते हैं कि इसके उत्तर को हम कैसे लिखते हैं। तो <clears throat> देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, हेडिंग डालेंगे परंपरागत तथा गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन में अंतर, ठीक है। आइए इसके अंतर को देखते हैं। कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस से उत्पन्न की गई ताप विद्युत, जल विद्युत और परमाणु शक्ति आदि ऊर्जा के क्या है, परंपरागत साधन है, ठीक है। एक बार और देखिए, कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस से उत्पन्न की गई ताप विद्युत, मतलब इन इन सब के द्वारा जो हम मतलब उत्पन्न की गई जो ताप विद्युत है, जल विद्युत है और परमाणु शक्ति आदि जो है, यह ऊर्जा के क्या है, एक परंपरागत साधन है, ठीक है। दूसरा देखिए, इन साधनों का नवीनीकरण नहीं किया जा सकता है, ठीक है, मतलब इसको नवीनीकरण नहीं किया जा सकता है, मतलब दोबारा क्या कर सकते हैं, इसको दोबारा नहीं हम बना सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, ये स्रोत सीमित तथा लगातार प्रयोग से समाप्त होने के कगार पर है। मतलब क्या होता है, देखिए कोयला हम लोग दिन पे दिन कमी होता जा रहा है, तेल, मिट्टी का तेल देखिए धीरे धीरे बंद ही हो गया, प्राकृतिक गैस है, और ये प्राकृतिक गैस से मतलब हम लोग मतलब खाना वाना पकाते हैं, देखते हैं आप लोग, तो क्या होता है इन सब का मतलब हम लोग क्या करते हैं, उपयोग कर रहे हैं, तो जिससे क्या हो रहा है, धीरे धीरे यह समाप्ति के कगार पर ही जा रहा है और धीरे धीरे इसकी महंगाई भी बढ़ रही है। तो <clears throat> इसलिए क्या है, इसके प्रयोग के मतलब क्या है, मतलब प्रयोग से समाप्त होने के कगार पर है, ठीक है। आगे देखिए, सूर्य, वायु, ज्वार भाटे, जियोथर्मल, बायोगैस, खेतों और पशुओं का कूड़ा करकट, मनुष्य का मलमूत्र आदि ऊर्जा के गैर परंपरागत साधन है, ठीक है। जो मतलब सूर्य है, वायु है, ज्वार भाटे, जियोथर्मल, बायोगैस, खेतों और पशुओं का कूड़ा करकट, मनुष्य का मलमूत्र आदि ऊर्जा के क्या है, एक गैर परंपरागत साधन है, ठीक है। ये साधन नवीनीकरण योग्य है, मतलब हम इसको क्या है, पुनः प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए सूर्य का प्रकाश रात होती है, दिन होता है, फिर हमको सूर्य का प्रकाश मिलता है, वायु डेली हमको मिलता ही है, ज्वार भाटे हमेशा आते ही रहते हैं, जियोथर्मल, बायोगैस जो है, गोबर गैस से भी बायोगैस हम निकाल देते हैं, खेतों और पशुओं का जो कूड़ा करकट है, देख भी करते हैं कि हम लोग तमाम प्रकार के डेली कूड़ा करकट निकलवे करता है घर से, मनुष्य का मलमूत्र आदि क्या है, ये सब ऊर्जा के परंपरागत साधन है, ठीक है, गैर परंपरागत साधन है। ये साधन नवीनीकरण योग्य है, इसको मतलब क्या हम उसको मतलब हम बना सकते हैं, ला सकते हैं, ठीक है। इनका बार बार प्रयोग किया जा सकता है, यहाँ लिखा ना, इसका बार बार प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है। तो ये था आज का मेरा वीडियो, यह काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसको आप लोग पढ़िए और <clears throat> इसको तैयार करिए, यह काफ़ी महत्वपूर्ण भी है, ठीक है। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।